पूछा है कि पवित्रता और आध्यात्मिकता क्या एक नहीं है? नहीं, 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 एक नहीं है। वरना मैं विरोधी न कहूंगा, इतना ही बहुत है। लेकिन एक बात बता दूं कि अगर आप में प्योरिटी ना होगी तो आप आध्यात्मिक हो सकते हो। शायद आपके लिए नई बात हो, या किसी संत ने आपको ना बताई हो, या आप पहली बार ये बात सुन रहे हो, लेकिन यह सत्य है। आपने अघोरी संत देखे, अपवित्र रहते हैं, लेकिन पहुंचते हैं। देखिए, अब आपको मैं सूत्र बताता हूं। शरीर की किसी भी अवस्था से अध्यात्म का कोई लेना देना ही नहीं। अब ये जो लोग आपको आसन सिखाते हैं, हलासन कर लो, सर्वांगासन कर लो, मयूरासन कर लो, भुजंगासन कर लो, शीर्षासन कर लो, चौरासी आसन है। चौरासी आसन क्या है? चौरासी लाख आसन है। कितने ही किए जाओ, चक्रासन कर लो, मयूरासन कर लो, कितना ही कर लो, सब कुछ मैंने किया है। ये झक मैंने मारी हुई है, बहुत वक्त मैंने खराब भी किया है। मैं आज सोचता हूं कि मैंने तेईस वर्ष गाल दिए। ये काम मेरा छह वर्ष में हो सकता था, सात या छह वर्ष में आराम से कर सकता है। सोलह या सत्रह वर्ष मैंने फालतू की चीजों पे बेकार किए। शमशान की क्रियाओं में मैंने सात सौ सिद्धियां सीखी तो, लेकिन मैं समझता हूं कि इन सिद्धियों का मैं क्या करूं। कोई कोई सिद्धि तो मैं सिर्फ एक बार भी नहीं बरत पाया। इनको सीखने में मुझे तीन तीन महीने तक लग गए। हाँ, बहुत सी सिद्धियां ऐसी थीं जिनका मैं उपयोग कर पाया। खैर, मैं फिर उसी बात पर आ जाऊं कि पवित्रता का, प्योरिटी का स्पिरिचुअलिटी के साथ कोई लेना देना नहीं, कहीं कोई रेखा भिड़ती ही नहीं। ये पैरेलल चीजें चलती हैं। अगर आप प्योर होगे तो अच्छी बात है, अगर आप प्योर नहीं हैं तो भी आप आध्यात्मिक हो सकते हैं।
महावीर और पतंजलि क्या सिखाते हैं आपको? पवित्र होना। वो नीचे से शुरू करते हैं और जानते हैं कि इनका फायदा कोई नहीं। वो कहते हैं कि यम से शुरू करो। यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान, समाधि। ये समाधि तक पहुंचने के योग के अष्टांग अंग हैं, पतंजलि कहते हैं। यम, नियम, प्राणायाम, पहले यम के ऊपर आओ, सत्य से शुरू करो, सच बोलो, पवित्र होना है ना। ऐसे ही कुछ अन्य आज धर्म भी कहते हैं जो पवित्रता पे ज्यादा जोर देते हैं। मैं ये समझता हूं कि उन्हें अध्यात्म का कोई पता नहीं होता। लक्षणों से, अनुमान से कई बार प्रमाण का ज्ञातव्य मिल जाता है, अनुमान ही काफी होता है। जो इतना जोर देते हैं पवित्रता पे, इसमें कोई गड़बड़ लगती है, अन्यथा पवित्रता इतनी विशेष बात नहीं होती कि इसके बिना आप आध्यात्मिक का शीर्ष न छू सको, ऐसा कभी नहीं होता। रमन को जब समाधि लगी तो उनको कोई खाने को दे देता, खा लेते, महीनों तक नहाते नहीं, उनके ऊपर कोई आके पानी डाल देता, उन्हें नहा देता तो नहा लेते। मस्ती बड़ी चीज है, मस्ती में कहाँ सूझता है आदमी को पवित्रता। रामकृष्ण दो दो हफ्ते समाधि में पड़े रहते, उन्हें याद ही ना आता कि नहाना भी है। अगर पवित्रता और आध्यात्मिकता में से एक चुनना पड़े तो आध्यात्मिकता को चुन लेना, क्योंकि पवित्रता आपको कहीं नहीं लेके जाएगी। शरीर शुद्धि ही तो है, शरीर शुद्धि है, मन शुद्धि है, विचारों को शुद्ध कर लो, शरीर को शुद्ध कर लो। ये बात अलग है कि अगर आपके पास साधन है, शरीर भी शुद्ध रह सकता है और आप आध्यात्मिकता को भी पा सकते हो, तो फिर आप दोनों को चलाना। लेकिन मैं ये कहता हूं कि अगर दोनों में से एक को चुनना पड़े तो आध्यात्मिकता को चुन लेना, क्योंकि नहाने में इतना आनंद कभी नहीं आएगा जितना समाधि में निरंतर आएगा और कभी ना टूटने वाला आएगा।
आध्यात्मिकता की समाधि का आनंद अखंड होगा। बस वो एक बार लग गया लग गया, फिर नहाते रहो। एनलाइटेंड होने के बाद आप नहर में ही कूदते रहो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन मुश्किल आती है साधक के लिए। यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार धारणा ध्यान समाधि, अब क्योंकि मूल विषय नहीं है मेरा, इसलिए मैं संक्षेप से आपको समझा दूंगा। यम में सत्य, अहिंसा, अस्तेय, ब्रह्मचर्य, अपरिग्रह, ये पांच अंग हैं। इनको साधु। सत्य, अहिंसा, अस्तेय, ब्रह्मचर्य, अपरिग्रह। यम नियम, नियम में आएगा शौच, संतोष, तप, स्वाध्याय, ईश्वर प्रणिधान, ये नियम में आ जाएगा। अब पांच वो साधो, पांच ये साधो, दस, उसके बाद प्राणायाम, प्राणायाम को तब उसके बाद आसन, आसनों का तो कोई अंत ही नहीं। फिर उसके बाद प्राणायाम, प्राणायाम का भी कोई अंत नहीं। ये प्राणायाम सिखाने वाले लोग कहाँ आध्यात्मिक होते हैं? आध्यात्मिक जिसके भीतर लालसा जग गई वो तो तख्तों को लात मार के मांग के खा लिया करते हैं। और जो नकली आध्यात्मिक बनना चाहते हैं, अपने नाम के आगे ही सिर्फ बाबा लगा लिया करते हैं, वो सिंहासन बनाने के लिए ये काम किया करते हैं। एक सिंहासन को लात मार के भिक्षा पत्र पकड़ लेता है, एक भिक्षा पत्र को लात मार के सिंहासन पकड़ लेता है। शब्द दोनों में दोनों ही बरते गए हैं, सिंहासन भी और भिक्षा पत्र भी, लेकिन थोड़े से उल्टे पुल्टे बरते गए हैं, ये ध्यान में रखना। अगर सिंहासन को लात मार के बुद्ध जाके जंगल में व्यापार करने लगते तो फिर तो बात कहीं बदली ना थी। लेकिन अगर बाबा के नाम पर कोई व्यक्ति व्यापार करे, ये थोड़ा जचती नहीं बात, थोड़ा क्या पूरी ही नहीं जचती बात। मन में लोभ का विकार रख के तुम लोगों को क्या सिखाने चले हो? उसके पीछे क्या दबा रखा है तुमने? लोभ। तो तुम्हारा लोभ काम करेगा।
तुम्हारी सभी शिक्षाओं के पीछे लोभ काम करेगा, क्योंकि प्रेरणा ही लोभ से मिली है। मूल विषय पे आता, फिर प्राणायाम, फिर प्रत्याहार, धारणा, ध्यान, समाधि, आठवां। महावीर भी यही कहते हैं, सत्य अहिंसा अस्तेय ब्रह्मचर्य अपरिग्रह। ऐसे ही महावीर भी चलते हैं, ऐसे ही पतंजलि भी चलते हैं। थोड़ा बहुत भेद है सूक्ष्म, लेकिन क्योंकि अभी मूल विषय नहीं है इसलिए मैं अपने विषय पे आऊंगा। मैं कहता हूं कि पवित्रता अगर छूटे तो छोड़ देना, बशर्ते के आध्यात्मिकता मिलती हो। आध्यात्मिकता के कारण पवित्रता भंग होती हो, हो जाने देना, जरा भी चिंता मत करना इस बात के लिए कि हाय मेरी पवित्रता भंग हो गई। मैंने एक ब्राह्मण देव देखे, वो सुबह जब तक नहाते हैं तो पाठ पूजा नहीं करते थे। मैं एक दिन उससे पूछ लिया कि क्या बात पंडित जी, आपने आरती नहीं की है? कहते मैं नहाया नहीं हूं। मैंने कहा कहाँ आरती, कहाँ स्नान, ये तो दोनों चीजें अलग अलग हैं, बल्कि सही पूछो तो तुमने तो वो विपरीत ही कर दी। तुम बिना नहाए ही आर्त स्वर में पुकारो उससे। आरती का अर्थ क्या होता है? आर्त स्वर में, दुखी स्वर में, ईश्वर से, करुणामयी स्वर में, ईश्वर से पुकार करना। वो तो नहीं देखता कि तुमने स्नान किया कि नहीं, वो तुम्हारी पुकार देखता है, कितनी गहरे हृदय से, व्यथित हृदय से आई। प्योरिटी और स्पिरिचुअलिटी। महावीर कहते हैं, पतंजलि कहते हैं कि प्योरिटी को साधो फिर आध्यात्म में जाओ। लेकिन कृष्ण तो बिल्कुल ही उल्टी बात कहते हैं। फिर क्या होगा? कृष्ण तो प्योरिटी के ऊपर जरा भी जोर नहीं देते हैं। उन्होंने तुम्हारी प्योरिटी की धज्जियां उड़ा दी। जिस प्योरिटी की बात आप करते हो, कृष्ण आपका कुछ नहीं मानते, हाथ हिला देते हैं, वो कहते मैं नहीं मानूंगा, क्योंकि मैं जानता हूं कि इन चीजों में, इन आपकी बनाई हुई रस्मों में सिर्फ रस्में हैं, ये बेहुदा रस्में हैं, गलत है, मैं नहीं मानूंगा। कृष्ण क्या कहते हैं? तुम बात करते हो अहिंसा की, कृष्ण बात करते हैं हे अर्जुन, मामनुस्मर युद्ध च, मुझे याद कर, युद्ध में कूद जा, यानी हिंसा कर। सीधे सीधा मतलब है, सीधा सीधा मतलब है कि तू उनको मार दे। कहां गई तुम्हारी हिंसा अहिंसा? कहां माना उसने? तुम कहते हो सत्य, सबसे पहला पहला तुम्हारा अंग है अष्टांग योग में पतंजलि के यम का प्रथम प्रथम जो भाग आता है वो होता है सत्य। सत्य अहिंसा अस्तेय ब्रह्मचर्य अपरिग्रह, सत्य। लेकिन कृष्ण तो ये बात नहीं कहते। कृष्ण युधिष्ठिर से कहते हैं, सत्यवादी युधिष्ठिर से, कि तू झूठ बोल। युधिष्ठिर कहता है कि प्रभु मैं तो ना बोल सकूंगा। उसने कहा फिर तू हार जा। हारना भी नहीं चाहता, फिर क्या करे? फिर कृष्ण ने नीति अपनाई, हाथी का नाम अश्वत्थामा रखा, भीम ने गदा प्रहार किया, अश्वत्थामा हाथी मारा गया और ये योजना बनाई गई, युधिष्ठिर मान गया। अब भला अगर आप गौर से सूक्ष्मता से विचार करोगे तो जिस बात का पता है युधिष्ठिर को कि ये बात झूठ है, तो सत्यवादी कहां रह गया? परोक्ष रूप से तो झूठा ही हो गया। जब वो द्रोणाचार्य के आगे कहता है, उसके सामने जाके कहता है, हतो अश्वत्थामा गजो वानर, वो हाथी था कि आदमी था ये तो नहीं कह सकता मैं, लेकिन अश्वत्थामा मारा गया। और जब उन्होंने कहा गजो की वा नरो, तो उन्होंने ढोल नगाड़े खड़का दिए, वो द्रोणाचार्य को सुना ही नहीं। तो ये कैसा सत्य हुआ जिसकी पृष्ठभूमि में असत्य विराजमान है? तो इससे अच्छा तो सीधा ही बोल देता, गजो किंवा नरो बोलने की आवश्यकता ही नहीं थी। लेकिन ये बेईमानी है सत्य के साथ। ऐसे हैं तुम्हारे सत्यवादी। शब्दों की शुचिता में छुपा लेते हैं अशुचिता सत्य की। सत्य की अशुचिता शब्दों की सुचिता में समा देती है। जरा गौर से समझ लेना बात। युधिष्ठिर ने भी ऐसे ही किया। कृष्ण कहते हैं कि इनको मारते हैं। कृष्ण कहता है, उसे पता है कि मेरी भी इसमें सात अक्षौहिणी सेना है। भगवान कृष्ण के पास दोनों गए थे। दुर्योधन ने सेना मांग ली, अर्जुन ने कृष्ण मांग ली। देखिए, जाको मैं दारुण दुख देही ताकि मत पहले हर। अग्र पूजा के वक्त इंद्रप्रस्थ में उसने जो दृश्य देखा कि शिशुपाल की गर्दन उड़ा दी कृष्ण। बहुत से चमत्कार उसने अपने आंखों से देखते हुए भी जाके क्या मांगा कृष्ण से? सेना। अब ये मति ही तो फिर गए ना। तो ठीक कहते हैं भगवान कृष्ण, जाको मैं दारुण दुख देही ताकि मत पहले हर ले। ये दृश्य उसने अपनी आंखों से देखा, भरी सभा में शिशुपाल का सुदर्शन चक्र से सिर कटता हुआ, और ये देख के भी उसकी मत के भीतर सुधार ना हुआ। कृष्ण जब बन के गए दूत, शांति दूत, और समझौता ना हो सका, वो कहने लगे कि सिर्फ पांच गांव ही दे दे, और पांच गांव भी कोई बहुत बड़े नहीं मांगे थे, लेकिन पांच गांवों का तो यहां मतलब ही नहीं, बात तो सिर्फ मैं की थी। कृष्ण ने कहा कि तू सिर्फ पांच गांव श्रीपत, बागपत, सोनीपत, पानीपत और तिलपत। श्रीपत जिसे सिंही कह देते हैं, बागपत, सोनीपत, पानीपत और तिलपत, ये सभी गांव आज हरियाणा में हैं। ये पांच गांव थे, छोटे छोटे गांव थे। लेकिन दुर्योधन कहने लगा कि मैं इनको सुई की नोक के बराबर जगह नहीं दूंगा। बात ये थी कि मैं ठीक हूं, मैं।
तो शांति दूत बन के गए और दुर्योधन ने कहा कि मैं एक सुई की नोक के बराबर आपको जगह नहीं दूँगा। तो कृष्ण ने युद्ध की घोषणा कर दी, शंख बजा दी। युद्ध की घोषणा करते ही दुर्योधन ने अपने फौज से कहा कि इसे ग्वाले को गिरफ्तार कर लो, अरेस्ट। उसकी सेना भागी गिरफ्तार करने के लिए श्री कृष्ण को, और श्री कृष्ण ने अपना विराट स्वरूप दिखा दिया, चक्र हाथ टप गए सारे, सभा बर्खास्त हो गई, दुर्योधन भाग गया। सब कुछ जानते हुए भी मूर्ख बना रहा, देख कर भी अनदेखा बना रहा। तो कृष्ण कहते हैं कि अब संधि कामयाब नहीं होगी। कृष्ण का एक बहुत प्यारा शब्द है कि युद्ध उस अवस्था में होना चाहिए जबकि शांति के सभी दरवाजे बंद हो गए हों। और शांति के सभी दरवाजे बंद हो गए जब दुर्योधन ने कह दिया कि मैं सुई की नोक के बराबर जगह नहीं दूँगा, तो कृष्ण ने युद्ध का बिगुल बजा दिया। कृष्ण क्या कहते हैं? कृष्ण पवित्रता की बात ही नहीं करते। कृष्ण बात करते हैं आध्यात्मिकता की। महावीर का जैन मुनि आज पांव रखता है कि कीड़े के ऊपर पांव रख दिया जाएगा तो कीड़ा मर जाएगा। अब यहां बारीक फर्क समझने की चेष्टा करना, क्योंकि इस प्रवचन का करीब करीब संपूर्णता की ओर जा रहा है यह प्रवचन। जैन मुनि धीरे से पांव रखता है कि कोई कीड़ा इस पांव के नीचे आके मर ना जाए। भाव, भाव कीड़ा शरीर है, अर्थ मैं भी शरीर हूं। यह बात समाप्त होती है। महावीर का जैन मुनि अपने आप को शरीर मानता है, इसीलिए ही तो शरीर को बचाएगा। लेकिन कृष्ण शरीर नहीं मानते। कृष्ण अर्जुन से कहते हैं कि इनको सफा चट कर दे, दर्द दे इनको। फिक्र मत कर मामनु स्मर, मैं जिम्मेवार हूं, मुझे याद कर। इन्हें मार दे क्यों? क्योंकि नैनम छिंदंति शस्त्राणि नैनम दहति पावकः न चैनम क्लेदन्त्यापो न शोषयति मारुतः। ये मर ही नहीं सकते। तू क्लेश मुका दे, न तू मर सकता है, न भीष्म मर सकता है, न द्रोणाचार्य मर सकता है, ना ये सारी अक्षौहिणी सेना मर सकती है। जो मर ही नहीं सकता, क्लेश को तो मार दे, और इनके मरने के बिना क्लेश नहीं मरेगा। क्लेश मिटाना है तो इनको मारना पड़ेगा, यद्यपि ये मर ना पाएंगे। ये शरीर नहीं है, इसका अर्थ ये था। जैन मुनि कहता है कि ये शरीर है, कृष्ण कहते हैं कि ये शरीर नहीं है। जैन मुनि कहता है कि ये शरीर है इसलिए कहीं मर ना जाए। कृष्ण कहते हैं कि ये शरीर नहीं है, इनको मार दे। क्यों? क्योंकि ये जीते क्लेश करते हैं। जीते अगर क्लेश करते हैं तो क्योंकि ये शरीर है ही नहीं, तो इनको अशरीरी करते, कहीं और जन्म ले लेंगे। यहां तो क्लेश करते हैं ये, और क्लेश हम होने नहीं देना चाहते, इसलिए तू शस्त्र उठा और इनको मार दे। कोई तेरा गुरु नहीं है, कोई तेरा पितामह नहीं है, ये सब शरीर के भीतर आत्माएं हैं। ये न मरेंगी, न गलेंगी, न जलेंगी, न सूखेंगी। नैनम छिंदंति शस्त्राणि नैनम दहति पावका न चैनम क्लेदन्त्यापो न शोषयति मारुतः। ये फर्क है कृष्ण में और महावीर में। दोनों ही उस चरम तत्व को जान चुके और दोनों की बाहर की कर्म भूमि बिल्कुल उलट है, विपरीत है। एक कहता है कि मैं मर जाऊं कोई बात नहीं, ये न मरे। एक कहता है कि तू मर जाए तो भी कोई बात नहीं, इनको मारने की चेष्टा कर। अगर कृष्ण अर्जुन से कहते हैं कि इन्हें मार दे, इसका मतलब ये नहीं था कि ये पक्का मर ही जाएंगे। हो सकता है उनका दाव चल जाता, वो इसे मार देते। लेकिन वो कहते हैं अगर तू भी मर गया तो कोई बात नहीं, क्योंकि तू भी शरीर नहीं, और ये भी मर गए तो भी कोई बात नहीं, क्योंकि ये भी शरीर नहीं है।
सो ये है आपकी समस्या का जवाब। पवित्रता अगर सद जाए आध्यात्मिकता के सधने के भीतर एक छाया की तरह, तो उसे साध लेना, उसे मुख्यतः लक्ष्य मानकर मत चलना। लक्ष्य तो आध्यात्मिकता ही रखना, लक्ष्य तो स्वयं स्वरूप को जानने का ही रखना, उसमें स्नान। अगर पवित्रता अगर सहयोग कर जाए तो भली, और सहयोग ना भी करे तो भी भली, लेकिन पवित्रता को लक्ष्य बना के न चलना। आज बहुत से धर्म पवित्रता को लक्ष्य बना के चले हैं, पवित्रता लक्ष्य नहीं है। और दूसरे साइकोलॉजी के ऊपर बहुत से लोग, बहुत से लोग आज क्या बहुत पुराने वक्त से चलते हैं, पाप किए हैं। एक बात को सुन लेना भक्तजनों, पाप भोग के ही कटा करते हैं। तुम लाख चीजें बाहर बना लो, क्रिएट कर लो, गंगा बना लो, यमुना बना लो, त्रिवेणी बना लो, वहाँ स्नान कर लो और मन की खोपड़ी में जमा लो कि हम यहाँ छलांग लगाएँगे हमारा सारा पाप खत्म हो जाएगा। गलत। पाप भोगने से ही चुकेंगे। ये तुम्हारे पंडितों की शरारतें हैं। मैं पंडित नहीं कहूँगा, मैं अज्ञानी कहूँगा, मैं मूर्ख कहूँगा। भला ऐसा कभी हुआ है? तुमने पाप कर दिया, तुमने किसी का कत्ल कर दिया और गंगा स्नान करा और तुम्हारा पाप धुल गया, ये कैसे हो सकता है? आज भी वैसे ही बातें। तुम साइकोलॉजी क्रिएट करते हो, रिपीटिशन कर करके आदमी के दिमाग के भीतर वो चीज बैठा देते हो कि तुम ऐसे करोगे तो ऐसा हो जाएगा। ना होगा तो वैसा ही जैसा नियमानुसार है। हाँ, तुम अपनी खोपड़ी में कुछ जचा सकते हो, ये तुम्हारी मर्जी। जैसे पुरातन लोग ये जचाए बैठे थे कि हम कुंभ स्नान कर लेंगे सारे पाप नष्ट, गंगा स्नान कर लेंगे, पुष्कर जाके नहाएँगे, सारे पाप खत्म। ये एक लोभ था, भारी लोभ था। ऐसे थोड़े ही पाप खत्म हुआ करते हैं। पाप खत्म करने का और पुण्य खत्म करने का एक विधिवत ढंग बना रखा है परमात्मा ने, कुदरत ने। उस ढंग से बाहर तुम लाख कोशिश कर लो, वो समाप्त नहीं होंगे। पाप और पुण्य, पुण्य भी साथ में रखता हूं, भोगने के बिना खत्म नहीं होंगे, भोगने पड़ेंगे। तुम चाहे बाबा जी के पास किसी सचखंड में जाके लोटपोट हो लो, उसके चरणों में एनर्जी ग्रहण करके वापस धरती पे आ जाओ, चाहे तुम उसकी पूजा प्रार्थना कर लो, इससे कुछ नहीं होने वाला। इससे ना तुम पवित्र हो सकते हो, ना तुम आध्यात्मिक हो सकते हो। दोनों चीजों से गए, दुविधा में दोनों गए, माया मिली ना राम। अगर तुमने ऐसी मूर्खताएं पाल ली कि हम जाएंगे बाबा जी की गोद में लौट जाएंगे, एनर्जी फुल हो, एनर्जेटिक हो जाएंगे और स्पिरिचुअलिटी को भी पा जाएंगे, तो गलत है। ये भ्रम त्याग देना, ये सत्य नहीं है। जैसे गंगा में छलांग लगाने से पाप नहीं धुलते, ऐसे ही कोई तुम्हारा बाबा नहीं बैठा है ऊपर जिसके गोद में लौट जाओगे और जिसके ऊपर जिसके गोद में लौट जाओगे और फुल एनर्जेटिक होकर वापस आ जाओगे और फिर संसार के क्रियाकलापों में लग जाओगे। ऐसा कोई बाबा कहीं नहीं है। ऐसा तत्व तो सब जगह ही मौजूद है। ईशावास्यमिदं सर्वं यत् किंच जगतयाम जगत, वो तत्व तो यहाँ भी विद्यमान है, तुम्हारे घर भी विद्यमान है, ऊपर भी विद्यमान है, नीचे पाताल में भी विद्यमान है। उस तत्व को कोई सेपरेट कोई लोक नहीं है, यह भूल मत कर लेना। वो सब जगह मौजूद है। जिस तरफ देख लिया जान तसद्दुक कर दी, मैं तो मोहताज नहीं काबे या बुत खाने का, मुझे कोई नहीं। काबा है कि बुत खाना है, मुझे जहां से प्यार छलका ढलका, मैं तो वहीं लट गया। जिस तरफ देख लिया जान तसद्दुक कर दी, मैं तो मोहताज नहीं काबे या बुत खाने का।
आपका पांव बंधा हुआ है रस्सों से, जंजीरों से, और तुम मैराथन की दौड़ की तैयारी कर रहे हो। मुझे देखना होगा कि तुम्हें मैराथन की दौड़ की तैयारी करने से पहले तुम्हारी जंजीरें खोल दूं। इसीलिए जब मैंने तुम्हारे पांव बंधे पाए तो उपदेश देने का कोई अर्थ ही नहीं है, हुक्म भी देने का कोई अर्थ नहीं। रेफरी अगर तुमसे कह दे कि दौड़ो, तुम्हारे पांव में जंजीरें हैं, तुम क्या करोगे? नहीं दौड़ सकोगे। इसलिए दीक्षा पहला कदम था, उससे शुरुआत करने जा रहा हूं। धीरज मत खोना, धीरज रखना। तुम्हें बराबर प्रश्नों के उत्तर न भी दूं, क्योंकि मेरा कन्वर्सेशन तुम्हारे साथ नहीं रह पाएगा, लेकिन इस दौरान मैं दीक्षा दूंगा। इस दौरान मैं तुम्हें अपने प्रवचन डालूंगा। प्रवचन तो एक ही दिशा में होते हैं, तुम देख लेना। मेरे जितने भी सौ, डेढ़ सौ, दो सौ प्रश्न प्रवचन हुए हैं, सभी की दिशा आखिर आपको उसी तत्व तक लेकर जाएगी। तो मैं किसी भी चीज पे बोल लूंगा, बहुत कुछ बोलने को पड़ा है। अष्टावक्र गीता पड़ी है, सुंदर से सुंदरतम धार्मिक ग्रंथ। किसी भी चीज को उठा लूंगा, गीता उठा लूंगा, गुरु ग्रंथ साहब उठा लूंगा, कुरान उठा लूंगा, बाइबल उठा लूंगा, मैं कुछ भी उठा लूंगा। आपके पास प्रवचन तो आएंगे, हाँ आपके प्रश्न नहीं मेरे पास आएंगे। और प्रश्न के साथ साथ आपको आपके प्रश्नों का जवाब वैसे भी मिल जाता है। बहुत से व्यक्ति हैं मुझे प्रश्न पूछ लेते हैं, घंटे बाद उनका फोन आ जाता है कि जी आपका मेरा उत्तर तो मिल गया, आपकी फलां प्रवचन में इसका उत्तर दिया हुआ है। तो अगर ऐसा हो जाए तो बाकी के प्रवचनों को भी सुन लेना, उनमें से आपको शायद जवाब मिल जाए। लेकिन अगर आपको जवाब फिर भी नहीं मिला है तो कोई बात नहीं, पहले आपकी पांव की जंजीरें मुझे तोड़ लेने दो, आप भाग तो फिर भी नहीं पाओगे। आपको बता भी दूं तो दौड़ तो आप फिर भी नहीं पाओगे। इसलिए थोड़ा शांति बनाए रखो। जितने प्रवचन मैंने दिए हैं उनको सुनते रहो, आनंद मानते रहो। धन्यवाद।